Hello student, today I am going to teach you Civics chapter 2 Understanding Secularism. Secularism का मीनिंग क्या होता है हिंदी में? सेक्युलरिज्म का मीनिंग होता है धर्म निरपेक्षता, यानी कि कह सकते हैं कि सेक्युलरिज्म मीन्स होता है नॉन इन्वॉल्वमेंट ऑफ रिलीजन, यानी कि सेक्युलरिज्म में धर्म का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। इसमें धर्म महत्व नहीं रखता है कि कौन सा व्यक्ति कौन से धर्म का है। सेक्युलर स्टेट जो होता है वो एक ऐसा स्टेट होता है जहाँ पे धर्म का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, बिना धर्म के इन्वॉल्वमेंट के ही स्टेट को ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो सेक्युलर कंट्री में क्या होता है, इस सेक्युलर कंट्री में स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होता है, स्टेट का कोई धर्म नहीं होता है और कोई भी धर्म जो है वो किसी दूसरे धर्म से इम्पॉर्टेंट नहीं होता है। सारे धर्म के लोग बराबर होते हैं, इक्वल होते हैं। कोई भी रिलीजियस टीचिंग जो है गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में नहीं होता है, यानी कि जो गवर्नमेंट का सरकारी जो शिक्षा संस्थान है तो उसमें धार्मिक शिक्षण नहीं किया जाता है, धर्म की शिक्षा नहीं दी जाती है। ये सब जगह यही पढ़ाया जाता है कि धर्म जो है वो इक्वल है, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई कोई भी धर्म हो, सारे इक्वल हैं। तो no test of religion, religious nature have to be pass to hold a public office, यानी कि पब्लिक ऑफिस में भी कोई भी आ, धर्म का विशेष जो है, धर्म विशेष का ख्याल नहीं रखा जाता है। वहाँ पे सारे धर्म के लोग जाते हैं और अपना अपना काम करवाते हैं। और किसी भी धर्म को मानने पे, यानी कि आप कोई भी धर्म मान सकते हैं, किसी भी धर्म को आप फॉलो कर सकते हैं और इसके लिए कोई दंड नहीं है। यही सेक्युलर सेक्युलरिज्म में होता है, यानी कोई किसी भी सेक्युलर कंट्री में, यानी किसी भी धर्म निरपेक्ष कंट्री में यही होता है। तो हमारा जो इंडिया है वो भी एक सेक्युलर कंट्री है और इसमें कोई भी जो है कोई इस किसी भी स्टेट में का स्पेशल रिलीजन नहीं है, स्पेशल धर्म नहीं है। और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये गारंटी करता है कि सारे, ये गारंटी देता है कि सारे धर्म के जो है वो स्वतंत्रता, जो सारे धर्म की स्वतंत्रता को गारंटी देती है कि सारे धर्म के लोग जो हैं अपना अपना धर्म फॉलो कर सकते हैं और किसी को भी बिना नुकसान पहुंचाए हुए।
तो ये जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है सभी लोगों को धर्म के धर्म की स्वतंत्रता देती है, चाहे वो इंडिविजुअल सिटीजन के रूप में हो या रिलीजियस ग्रुप के रूप में, सारे लोग अपने धर्म को मान सकते हैं, अपने कल्चर्स को अपना सकते हैं। कोई भी इंडियन सिटीजन जो है उसको धर्म के आधार पर रोका नहीं जा सकता है। किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब से या फिर किसी भी धर्म के आधार पे उसे कहीं जाने से रोका नहीं जा सकता है। वो सभी जगह जा सकते हैं, जहाँ भी गवर्नमेंट का जो होगा, जो भी ऑफिस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होगा या ऑफिस होगा तो वहाँ पे सारे धर्म के लोग जा सकते हैं। तो अधिकतर सेकुलर कंट्रीज़ में गवर्नमेंट जो होता है वो रिलीजन के साथ वो कुछ भी नहीं करता है, कोई भेदभाव नहीं करता है और किसी स्पेशल धर्म धर्म को वो सहायता नहीं देता है, बल्कि सारे धर्म को बराबर मानता है। लेकिन इंडिया में क्या है कि इंडिया में ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारा हालाँकि हमारे जो गवर्नमेंट है वो किसी भी रिलीजन को प्रमोट नहीं करता है। ये सारे रिलीजन के लोगों को, सारे धर्म के लोगों के फ्रीडम को ये रिस्पेक्ट करता है और कोई भी व्यक्ति अपनी चॉइस से अपने धर्म को मान सकता है। और कोई भी जो है, हालाँकि ये जो रिलीजियस फेस्टिवल है किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में सेलिब्रेट नहीं किए जाते हैं। और जो बड़े बड़े जो रिलीजियस फेस्टिवल हैं उन दिनों हॉलीडेज़ होती है ताकि लोग जो हैं अपने घर पे उस रिलीजियस फेस्टिवल को जो है वो घर पे मना सके। जैसे कि आप देखते होंगे होली में, दशहरा में या ईद में, मुहर्रम में छुट्टी होती है या क्रिसमस डे के दिन छुट्टी होती है ताकि सब धर्म के जो लोग हैं अपने जो इस त्योहारों को मानने वाले जो हैं तो वो लोग जो हैं अपने घर में आराम से उस त्यौहार को मना सकें। तो गवर्नमेंट जो है लॉ में भी छूट देती, नियम में भी छूट देती है ताकि जो भी लोग जो हैं जो भी धार्मिक जो काम करते हैं, मतलब धार्मिक जो प्रैक्टिस में है, जो भी धर्म के आधार पे काम करते हैं तो उसके लिए उनको छूट दी जाती है गवर्नमेंट की तरह से। जैसे कि एक सिख मैन जो है, यदि वो स्कूटर या मोटर बाइक पे राइडिंग कर रहा है तो उसको हेलमेट पहनने के लिए माफ़ी दे दी गई है, क्योंकि वो अपने हेड पे टर्बन्स को बांधे हुए रहते हैं, हेड पे पगड़ी को पहनते हैं। तो इस वजह से हेलमेट पहनना पगड़ी में बहुत ही मुश्किल होता है, नहीं पहन पाएगा कोई, उसके लिए पगड़ी को खोलना ज़रूरी है, जो कि उनके धर्म के हिसाब से ये ठीक नहीं है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने उनको ये छूट दी हुई है कि वो हेलमेट के बजाय वो अपना जो टर्बन है वो बाँध सकते हैं, सिर में पहन सकते हैं। तो इस तरह से कुछ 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 जगहों पे लोगों को छीट, छूट मिली हुई है। Importance of secularism for preventing discrimination. Discrimination यानी कि भेदभाव से, भेदभाव डिस्क्रिमिनेशन का हिंदी होता है। तो भेदभाव से बचने के लिए सेक्युलरिज्म जो है, यानी कि जो धर्मनिरपेक्षता है, वो क्यों आवश्यक है। तो इंडिया जो है, यहाँ पे ऑल रिलीजन जो है वो इक्वली ट्रीट किए जाते हैं, ताकि कोई भी रिलीजियस ग्रुप जो है वो दूसरे रिलीजियस ग्रुप को एक्सप्लॉइट नहीं कर सके। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन भी जो है वो किसी के रिलीजन के आधार पे किसी के साथ वो भेदभाव नहीं कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफिसेज में गवर्नमेंट ऑफिसेज में जो भी बहाली होती है तो वो भी रिलीजन के आधार पे नहीं होती है, बल्कि जो गवर्नमेंट जो है वो सिटीजन को डिस्क्रिमिनेशन से बचाने के लिए और उनके धर्म के जो मेंबर्स जो होते हैं तो उन लोगों को डिस्क्रिमिनेशन से बचाने के लिए सरकार जो है, यानी गवर्नमेंट जो है वो कदम उठाती है। वो कई लॉ पास करती है कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ, ताकि जो भी जातिगत भेदभाव हो तो उसको मिटाया जा सके। धर्म के नाम पर जो लोग भेदभाव करते हैं तो उसको हटाया जा सके। और ये जो है, जब ये लॉ पास हो जाता है तो मेन और वीमेन के बीच में जो डिस्क्रिमिनेशन होता है तो इसके, इसको भी बचाने के लिए मेन और वीमेन के बीच में भी बहुत ही भेदभाव होता है। तो इसके लिए भी लॉ पास किए जाते हैं ताकि सारे लोगों को, चाहे वो मेन हो या वीमेन हो, सबको अपने अपने अधिकार मिल सके। किसी भी व्यक्ति को अपना धर्म चूज़ करने का अधिकार है। वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सबको ये अधिकार देती है, ये राइट देती है कि वो अपना, अपनी मर्ज़ी का जो रिलीजन है वो चूज़ कर सके, चुन सके। तो importance of secularism for India's unity. India's unity यानी कि हमारे देश हमारे देश की एकता के लिए धर्मनिरपेक्षता क्यों आवश्यक है? तो इन चूँकि इंडिया में यानी कि हमारे देश में कई रिलीजस के लोग रहते हैं, कई रिलीजन के लोग हैं, जैसे जैसे कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, पारसी, बहुत सारे और भी कई जो है रिलीजन्स के लोग रहते हैं यहाँ पे। तो सारे लोग जो हैं वो एक दूसरे से एक दूसरे की सहायता भी करते हैं और एक दूसरे का आदर भी करते हैं। तो इससे हमारे देश की जो एकता है वो बनी रहती है। लेकिन कुछ लोग जो हैं वो सेल्फिश हो जाते हैं और दूसरे ग्रुप के ख़िलाफ़ वो कुछ गलत कदम उठा लेते हैं, जिससे कि दोनों के बीच में झगड़े हो जाते झगड़े होने लगते हैं। और इस वजह से हमारे नेशन की यूनिटी के लिए, यानी कि हमारे देश की एकता के लिए ये ख़तरा हो जाती है। तो इस वजह से सारे रिलीजन के लोगों को इक्वल इम्पोर्टेंस दी गई है और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है सबके बीच मित्रता को प्रमोट करता है, हारमोनी को प्रमोट करता है और इसके कारण जो हमारे देश की एकता है वो बनी रहती है। क्योंकि हमारा जो देश है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, सारे धर्मों को एक समान समझता है, किसी को विशेष दर्जा नहीं देता है। धर्म के आधार पर यहाँ पे सारे लोग इक्वल हैं।